हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल masterchefgudiya में। आज हम बनाने जा रहे हैं लड्डू। तो ये मेथी का लड्डू है जो बहुत ही हेल्दी होता है और कहीं भी पेन हो, घुटने में, बैक में, मेथी का लड्डू ज़रूर बनाएं और ज़रूर खाएं। और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं methi ke laddu की रेसिपी कैसे लगी। ये देखिए हम आपको तोड़ के दिखा रहे हैं, आपको लग नहीं रहा होगा कि ये मेथी का लड्डू है, तो ये हमने घर में बनाया है। तो आप ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही हेल्दी होता है। ये देखिए कितना सारा हमने बनाया है। तो चलिए आगे का इंग्रेडिएंट्स दिखाते हैं आपको। ये हम 100 ग्राम जीरा लिए हैं, 100 ग्राम अजवाइन लिए हैं, ये 200 ग्राम हम किशमिश लिए हैं, एक गरी का सूखा गोला लिया हमने। ये देखिए थोड़ा थोड़ा टुकड़ा कर दिए हैं छोटा छोटा। 200 ग्राम हम मेथी सीड्स लिए हैं, 200 ग्राम आलमंड लिए हैं, दो से ढाई सौ ग्राम हम काजू लिए हैं, ये दो सौ तीन सौ ग्राम है छुआरा लिए हैं। ये देखिए, तो आपको यही सब लेना है। और 150 ग्राम हम जिंजर पाउडर लिए हैं, 150 ग्राम हल-, हल्दी लिए हैं। ये देखिए हल्दी फ्रेंड्स ज़रूरी होता है और जिंजर पाउडर भी ज़रूरी होता है। ये हम 200 ग्राम हम आटा लिए हैं। ये देखिए सूखा आटा है। तो ये सारे हमने जो ड्राई फ्रूट्स थे उसको कट कर लिया है और जो मेथी, अजवाइन और जीरा था उसको हमने पीस लिया है। सब कच्चे ही पीसना है फ्रेंड्स, भूनना नहीं है, रोस्ट नहीं करना अभी। ये हमने मेथी देखिए पीस लिया है, अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, सारे ग्राइंड कर लिए हैं। और जो ड्राई फ्रूट्स थे उसको मैंने कट कर लिया है, बारीक बारीक चॉप कर लिया है। ये देखिए गुड़ है जिसमें हम लड्डू बनाएंगे। तो methi ke laddu हो या अलसी के लड्डू हो, सारे गुड़ में बनते हैं। तो ये देखिए मेथी का लड्डू बहुत कम ही लोग बनाते हैं, तो हम आपको बता रहे हैं एकदम न्यू स्टाइल है, कोई नहीं बनाता होगा इस स्टाइल में। तो हमने थोड़ा सा ऑयल डाला है इसमें, हम जो अजवाइन का पाउडर था उसमें हम भून लेंगे, थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना फ्रेंड, बस थोड़ा सा हल्के से भूनना है। तो हमने सरसों के तेल में हम लड्डू बना रहे हैं, आप सरसों के तेल में भी लड्डू बना सकते हैं और घी में। घी मुझे नहीं पसंद होता है, पसंद है, इसलिए मैं घी में लड्डू नहीं बना रहे हैं। आपकी पसंद है, आप घी में बनाइए अगर घी पसंद है तो। हमें तो घी नहीं पसंद है, इसलिए मैं सरसों के आल में बना रही हूँ। तो ये हमने जो जीरा का पाउडर लिया था उसको भी रोस्ट कर लेंगे अच्छे से, थोड़ा सा ज़्यादा अच्छे से, ज़्यादा नहीं भूनना फ्रेंड्स, नहीं जल जाता है। तो ये हमने थोड़ा सा ऑयल डाला, इसमें हल्दी भी थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे, हल्का सा भून लेंगे ताकि जो ये मसाले का कच्चापन है वो दूर हो जाए फ्रेंड्स। और ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा रोस्ट करना है। तो ये देखिए ये हो चुका है, तो इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे फ्रेंड्स।
ज़्यादा नहीं भूनना है। तो ये हमने जो मेथी ग्राइंड किया था, बहुत ही बारीक ग्राइंड करना है फ्रेंड्स, दरदरा नहीं करना है। तो ये देखिए हमने प्लेट में डाल दिया है और गुनगुने पानी से इसको जैसे हलवा को घोलते हैं हम, वैसे ही घोल लेंगे। ये देखिए, क्योंकि मेथी पानी बहुत ऑब्जॉर्ब करती है तो मेथी में थोड़ा ज़्यादा पानी डालेंगे। मेथी जो ग्राइंड किए थे उसमें ज़्यादा पानी डालेंगे ताकि जब हम बड़े बनाएं इसके तो अच्छे से बन जाए। ये देखिए, तो आप सोच रहे होंगे बड़े क्यों बनाएंगे methi ke laddu में, तो हम अलग तरीके से मेथी का लड्डू बना रहे हैं। तो आप बड़े इसमें ज़रूर बनाते हैं, मेथी का बड़े बनाते हैं तब भी लड्डू, तब जाके लड्डू बनता है। तो देखिए आधे घंटे के लिए हमने रख दिया था, तो ये देख सकते हैं मेथी कितना पानी एकदम ऑब्जर्व कर ली है, एकदम पानी का पता नहीं चल रहा है, एकदम कड़ी हो गई है। तो इसको अच्छे से मसल मसल के इसको मिला लेंगे सारे को, ताकि जो बड़े हैं वो अच्छे से बने। ये देखिए अच्छे से मसलना है, जैसे आप मेदू बड़ा बनाते हैं, दही बड़ा बनाते हैं तो उसको मसलते हैं अच्छे से दाल को, वैसे इसको मेथी को भी अच्छे से हाथ से मसल मसल के रखना है, मुलायम करना है फ्रेंड्स। ये देखिए सेम वैसे करना है, बस ये मेथी है वो दाल होती है उड़द की। तो ये हमने ऑयल डाल दिया है। तो आपको तो हम बता ही चुके हैं कि हम ऑयल में बना रहे हैं, आप घी में बना सकते हैं। मुझे घी नहीं पसंद होता इसलिए मैं ऑयल में बना रही हूँ। ये देखिए हमने हाथ को एकदम क्लीन कर लिया है। तो चलिए आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। ये जो मेथी हमने आ, मैश किया था, मेथी ग्राइंड करके, उसको छोटे छोटे हम बॉल में बना के अच्छे से थोड़ा सा प्रेस करके हम बड़े की तरह बना लेंगे और थोड़ा सा बीच में होल करके होल कर देंगे ताकि ये जो बड़े हैं वो अच्छे से पक जाएं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से बन रहे हैं, हाथ से ही बना रहे हैं, आप देख लीजिए। ये देखिए ऐसे प्रेस करना है आपको, ये देखिए बीच में ऐसे होल करना है और ऐसे ऑयल में डाल देना है और ब्राउन होने तक वेट करना है। थोड़ा सा चलाते रहना है फ्रेंड्स बीच बीच में, ताकि जो बड़े हैं वो अच्छे से पक जाएं। देखिए कितने सुंदर बन रहे हैं, कितने अच्छे बन रहे हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं फ्रेंड्स। थोड़ा मेथी के ये जो लड्डू हैं उसको बनाने में थोड़ा सा टाइम तो लगता है फ्रेंड्स, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनता है, आप यकीन मानिए बहुत यम्मी होता है और बहुत हेल्दी भी तो होता है। आप कभी भी खा सकते हैं, लेकिन ठंडियों में ज़्यादा सब बनाते हैं तो ठंडी में ज़्यादा आप खा सकते हैं। ठंडियों में खाने से ज़्यादा फ़ायदा होता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए ये थोड़ा सा ब्राउन हो चुके हैं, लेकिन थोड़ा सा और ब्राउन करेंगे ताकि इसका कच्चापन अच्छे से निकल जाए, ये अच्छे से पक जाए अंदर तक। तो ये देखिए हमको मीडियम फ्लेम पे करना है गैस को, हाई फ्लेम पे नहीं करना है, तो मीडियम फ्लेम पे करें। ये देखिए ये लगभग पक चुका है। ये देखिए तो हम इसको निकाल लेंगे।
ये देख सकते हैं, इसका कलर देख सकते हैं, आपको भी ऐसे ही तलना है। अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे, जो बचे हुए हैं उनको भी निकाल लेंगे। तो ये जो ऑयल है इसमें ज़्यादा है तो ऑयल भी कढ़ाई से निकाल लेंगे हम। ये देखिए, ये थोड़ा सा ठंडे हो गए हैं, हमने ठंडे के लिए रख लिया था तो थोड़ा सा ठंडे हो गए हैं। अब इसको हम अच्छे से बारीक बारीक इसको तोड़ लेंगे। ये देखिए, क्रश कर लेना है, जो बड़े हमने बनाए थे उसको हाथ से क्रश कर लेना है बारीक बारीक। मेथी के लड्डू बनाने के लिए इसको क्रश करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। हमने बड़े इसलिए बनाया था क्योंकि ये बहुत ही अलग स्टाइल है, हम अलग स्टाइल में बना रहे हैं। तो आप सोच रहे होंगे हमने इसको कहाँ से सीखा, ये हमने अपनी माँ से सीखा है। मेरी माँ अक्सर ऐसे बनाया करती थी लड्डू, तो हम इसको अक्सर देखते थे उनको बनाते हुए, तो हमने सोचा हम भी आप तक इसको पहुँचाएँ ताकि आप लोग भी बना के खा सकें। तो ये हमने थोड़ा सा ऑयल डाला है कढ़ाई में और जो सारे ड्राई फ्रूट्स थे इसको हमने डाल दिया कढ़ाई में। थोड़ा सा इसको रोस्ट करेंगे फ्रेंड्स। रोस्ट करने से जो लड्डू है वो आप छः महीने तक तो रख ही सकते हैं फ्रेंड्स, छः महीने तक खा सकते हैं, ख़राब नहीं होता है क्योंकि सारे अच्छे से भुने हुए होते हैं। तो उसका कच्चापन जब निकल जाता है तो ज़्यादा दिन तक चलता है फ्रेंड्स, इसीलिए थोड़ा सा रोस्ट करके बनाते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा इसको हम अच्छे से भूनेंगे ब्राउन होने तक मसाले को। ये जो ड्राई फ्रूट्स थे इसको हम अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए, गैस को हम मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं रखना है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं, आप ऐसे ही करिए और मेथी का लड्डू ज़रूर बनाइए, ज़रूर खाइए और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए फ्रेंड्स, ताकि जो हमारी नई रेसिपी आए वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ये देखिए, अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। ये देखिए, ऐसे ही करना है, थोड़ा सा रोस्ट करना है फ्रेंड्स इसको और प्लेट में निकाल लेना है। तो ये लगभग हो चुका है, ज़्यादा नहीं करना है, ज़्यादा इसको जलाना नहीं है, बस इसका कच्चापन निकालना था। तो हमने इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लिया और प्लेट में अब निकाल लिया है। तो हम कढ़ाई में गुड़ डाल देंगे, गुड़ में ही बना रहे हैं लड्डू, चीनी में लड्डू नहीं बनता है। मेथी को या अलसी के लड्डू सब गुड़ में बनते हैं। तो ये हमने जो मसाले लिए थे, अजवाइन, जीरा, हल्दी और जिंजर पाउडर, सब हम एक में मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, हाथ से आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
इसमें कोई दिक्कत नहीं होती क्योंकि चिली तो होता नहीं है कि हाथ में लगे, तो आप हाथ से मैश कर सकते हैं इसको प्लेट में। हाथ से मैश करेंगे ज़्यादा अच्छे से मैश होता है। ये देखिए गुड़ जो है पिघल रहा है फ्रेंड्स, इसको बीच बीच में चलाते रहिए ताकि गुड़ जले ना, क्योंकि अगर आप चलाना बंद कर देंगे तो गुड़ जो है जलना चालू हो जाता है, चिपकना चालू हो जाता है, तो वो महकना भी चालू हो जाता है, फिर उसके लड्डू अच्छे से नहीं बनते हैं। तो इसको चलाते रहिए। थोड़ा मेहनत तो लगती है फ्रेंड्स, थोड़ा मेहनत लगती है, लेकिन लड्डू भी बहुत हेल्दी बनता है और बहुत ही टेस्टी होता है, यकीन मानिए आप। ये देखिए गुड़ लगभग एकदम मेल्ट हो चुका है। तो इसमें हम जो मेथी क्रश किए थे, ये मेथी के बड़े, उसको हम डाल देंगे। ये देखिए डाल दिए हैं। थोड़ा सा इसको चलाएंगे, गुड़ में अच्छे तरह मिला देंगे, अच्छे से मैश कर देंगे गुड़ में। ये देखिए आपको सेम ऐसे करना है। तो जो हमने ड्राई फ्रूट्स हमने भुना था उसको इसमें डाल देंगे। ये देखिए डाल दिए हैं हम कढ़ाई में, इसको गुड़ में मिला देंगे। चलाते हुए अच्छे से मिलाएंगे फ्रेंड्स, ताकि अच्छे से पकता भी रहे और अच्छे से मिल भी जाए। बस ऐसे ही आपको भी करना है। तो हमने जो मसाले लिए थे, जीरा, अजवाइन, जिंजर पाउडर, हल्दी एक में मिलाया था, उसको इसमें मिला देंगे। बहुत ही अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। तो आप सबसे बढ़िया यही लड्डू होता है, मेथी का लड्डू ज़रूर बनाइए, मुझे तो बहुत पसंद आता है फ्रेंड्स। ये देखिए अच्छे से मिला दिया। तो हमने जो आटा लिया था उसको हमने रोस्ट कर लिया था, एकदम ब्राउन कर लिया था, अच्छे से भून लिया था ऑयल डाल के। तो उसको हम डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिला लेंगे ताकि लड्डू जो है बहुत अच्छा बने। तो आप देख सकते हैं इसका कलर भी देख सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स सारे दिख रहे हैं और खाने में बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छी महक आ रही है। तो जो आटा बचा था उसको भी हमने मिला दिया इसमें। तो ये लगभग हो चुका है, दो मिनट तक हम वेट करेंगे और फिर इसको बाउल में निकाल रहे हैं। ये देखिए इसको बाउल में निकाल लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर भी आया और आप देख सकते हैं सारे ड्राई फ्रूट्स दिख भी रहे हैं। तो बाउल में अच्छे से ठंडा नहीं हो रहा था तो हम इसको प्लेट में, थाली में रख दिए हैं। आप भी ऐसे कर सकते हैं। तो थोड़ा सा गुनगुना रहे तभी आप बनाइए। चारों तरफ इसको अच्छे से फैला दिए हैं ठंडा होने के लिए। तो हम एक घंटे का वेट किए थे। एक घंटे के बाद ये थोड़ा सा हल्का गर्म है, तो चलिए बनाते हैं। हाथ को देख ही रहे हैं आप, क्लीन है एकदम। तो ये देखिए छोटे छोटे बॉल टाइप में बनाने हैं, जैसे आप हर लड्डू बनाते हैं, कोई भी लड्डू बनाते हैं वैसे ही बनाना है, इसको प्रेस नहीं करना। तो इसको फ्रेंड्स बॉल टाइप में बना लेना है सर्कल में एकदम। तो इसको जल्दी जल्दी बना लीजिए आप। ये देखिए जल्दी जल्दी बनाना है इसको। ये हम भी जल्दी जल्दी बना रहे हैं, आप भी ऐसे बनाइए ताकि एकदम ये ठंडा ना हो जाए, गुनगुना रहे तभी सारे बन जाएं। तो ये देखिए फ्रेंड्स देख सकते हैं प्लेट में बना बना के हम रख रहे हैं, कितना अच्छा दिख रहा है।
देख के मुंह में पानी आ रहा है। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत हेल्दी भी बनता है। तो आप ज़रूर मेथी के लड्डू बनाइए और ज़रूर खाइए, मेरे स्टाइल में बनाइए। आप मेथी के लड्डू बहुत खाए होंगे लेकिन ऐसा नहीं खाए होंगे। तो ये देखिए, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। धन्यवाद दोस्तों।